हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल nainschool पर हार्दिक स्वागत है। देखिए, आज मैं एक खुशखबरी लेके आया हूं। सरकार ने दिवाली बोनस का ऐलान कर दिया है। जी हां, 17 तारीख को department of expenditure ministry of finance की तरफ से एक ऑफिस मेमोरेंडम जारी किया गया है, जिसमें उन्होंने औपचारिक रूप से दिवाली बोनस का ऐलान कर दिया है, जिसमें 30 दिन के बराबर बोनस की बात कही गई है, जिससे लाखों कर्मचारियों को फायदा होगा। देखिए, मैं आपको वो ऑफिस मेमोरेंडम दिखा देता हूं, जिसमें सारी बातें क्लियर हो जाएंगी कि किसको उसका बेनिफिट मिलेगा, किसको उसका बेनिफिट नहीं मिलेगा, क्योंकि बहुत से डाउट्स ऐसे रहते हैं, वो सब डाउट्स भी यहाँ पर क्लैरिफाई किए गए हैं इस ऑफिस मेमोरेंडम के अंदर। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो देखिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। शुरुआत करते हैं आज के अपने वीडियो की। देखिए, ये है government of India ministry of finance department of expenditure का 17 अक्टूबर 2023 का ऑफिस मेमोरेंडम। देखिए, कल रात ही ये जारी हुआ है, grant of non productivity link bonus, जिसको एडहॉक, Ad Hoc bonus के नाम से भी जाना जाता है, to central government employees for the year 2022-2023। देखिए, ये किस किस पर एप्लीकेबल होगा। सेंट्रल गवर्नमेंट के अधिक कर्मचारी जो भी हैं, उसके बाद में देखिए defence के, पैरामिलिट्री के, ग्रुप सी के जो भी कर्मचारी हैं उन सभी के लिए, और उसके बाद में जो ग्रुप बी के non gazetting, non gazetted employees हैं उन सभी को इनके अंदर डाला जाता है। The calculating ceiling for payment of ad hoc bonus under these orders shall be monthly emoluments of rupees 7000। देखिए, जो मंथली सीलिंग रखी गई है इसकी, वो रखी गई है 7000 रुपये, यानी उसी आधार पर आपका जो है बोनस का डिसीजन होगा। यानी ये जो है मैक्सिमम लिमिट है 7000। The orders will be deemed to be extended to the employees of union territory administrative which follow the central government patterns of employments and are not covered by any other bonus और एक्सग्रेशिया। अब है benefit will be admissible subject to the following terms and conditions. किन किन टर्म्स एंड कंडीशंस के आधार पर यह बोनस दिया जाएगा। Only those employees who were in service as on 31 March 2023। यहां पर देखिए दो चीजें बहुत याद करने योग्य हैं कि 31 मार्च 2023 को आप सर्विस में होने चाहिए and have rendered at least 6 months of continuous service during the year 2022-23। यानी 2022-23 में आपको जो अकाउंटिंग ईयर है उसमें कंटिन्यूस 6 महीने आपने सर्विस भी की होनी चाहिए। ऐसी कंडीशन में ही आपको बोनस मिल सकता है, वो भी मिलेगा प्रो राटा बेस, यानी जितना आपने सर्विस किया होगा उसी आधार पर। अगर आप पहले रिटायर हो गए हैं तो आपको देखिए उससे पहले ही आप देख सकते हैं यहाँ पर बोनस उतना कम हो जाएगा।
The eligibility period being taken in terms of number of months of service rounding off the nearest number of months. देखिए अगर आपने छः महीने, छः महीने चार दिन, छः महीने दस दिन सर्विस की है तो देखिए उसको छः महीने माना जाएगा। लेकिन छः महीने अगर आपने पंद्रह दिन कर लिया तो आपको देखिए सात महीने, यानी आपको जो है नियरेस्ट मंथ में नंबर ऑफ मंथ्स माना जाएगा। The quantum of non PLB ad hoc bonus will be worked out on the basis of average emoluments by calculation ceiling whichever is lower. यानी देखिए या तो इमोलमेंट्स या कैलकुलेशन सीलिंग जो भी लोअर होगा वो आपको दिया जाएगा। देखिए यहाँ पर मैं आपको डायरेक्ट बताता हूँ। देखिए टोटल जो सीलिंग मैक्सिमम है वो इन्होंने सात हज़ार मानी है। सात हज़ार को आप मल्टीप्लाई करेंगे तीस से, तीस दिन होते हैं, और अगर हम एवरेज मंथ लगाएं तो देखिए एवरेज मंथ जो होते हैं थर्टी पॉइंट फोर आता है। अगर आप थर्टी वन, थर्टी वन इस टाइप लगाएंगे थर्टी पॉइंट फोर आता है, तो आपको seven thousand multiply by thirty divide by thirty point four, तो ये आता है छः हज़ार नौ सौ आठ रुपये। तो देखिए आपका जो बोनस बनेगा वो छः हज़ार नौ सौ आठ रुपये बनेगा। लेकिन अगर आपका देखिए इससे कम बैठता है तो आपको कम मिलेगा, या अगर आपने सर्विस कम की है, आपका जो नंबर ऑफ पूरी साल आपने नहीं काम किया है तो उस आधार पर ये कम हो जाएगा। अब बात करते हैं casual labour who have worked in office following a six day week और फॉर एटलीस्ट टू फोर्टी डेज जो एवरी ईयर आप करते हैं फॉर थ्री ईयर्स और मोर, यहाँ पर तीन साल और सर्विस उनकी होनी चाहिए। दो सौ छह days in each year for three years और more in case of office observing five day week. देखिए अगर आपको सिक्स डे वीक में है तो टू फोर्टी डेज होने चाहिए लगातार तीन साल तक और या उससे ज़्यादा। अगर आप फाइव डे वीक में काम कर रहे हैं, ये बात चल रही है कैजुअल लेबर के लिए, तो देखिए दो सौ छह दिन आपकी होनी चाहिए टोटल सर्विस। तो देखिए यहाँ पर जो बोनस बनेगा वो उनका बनेगा, आप देख सकते हैं ग्यारह सौ चौरासी रुपये। In case where the actual amount fall below बारह सौ रुपीज़ तो the amount will be calculated on actual monthly emoluments. तो देखिए बारह सौ ही से अगर कहीं कम बन रहा है तो देखिए यहाँ पर जो है बारह सौ ही मिलेगा। तो मिनिमम जो है वो बारह सौ है। उसके बाद में देखिए यहाँ पर कुछ डाउट्स दिए गए हैं, पॉइंट्स दिए गए हैं जो यहाँ पर क्लैरिफाई करना ज़रूरी है। देखिए seven twenty four two zero seven ये जो है सत्रह दस दो हज़ार तेईस का ऑफिस मेमोरेंडम है। Whether the employee in the following categories are eligible for the benefit of ad hoc bonus for an accounting year. Employees appointing on purely temporary, अगर किसी को टेम्पररी एडहॉक बेसिस पे एम्प्लॉय दिया जाता, अपॉइंट किया जाता है तो क्या उनको बेनिफिट मिलेगा। देखिए यहाँ पर कंडीशन आपको याद रखना है, इकतीस मार्च में आप सर्विस में होने चाहिए और छः महीने की कंटिन्यूस सर्विस आपने उस अकाउंटिंग ईयर में की होनी चाहिए। अकाउंटिंग ईयर का मतलब देखिए एक अप्रैल दो हज़ार बाईस से लेके इकतीस मार्च दो हज़ार तेईस का है।
एम्प्लॉय हु रिजाइंड, लेकिन अगर देखिए आपने बताया कि 31 मार्च को सर्विस में होने चाहिए, लेकिन अगर कोई आदमी सर्विस में 31 मार्च दो हज़ार पहले, तेईस से पहले या तो रिटायर हुए हैं इनवैलिड आउट के चक्कर में, या रिजाइन दिया है उन्होंने, या फिर वो एक्सपायर्ड हो गए, तो ऐसी कंडीशन में क्या होगा? देखिए इनको एक स्पेशल केस माना जाएगा और उनको प्रो राटा बेसिस पे जो है यहाँ पर दिया जाएगा Diwali bonus. Employees on deputation, foreign services, term of state governments, UT government, public sector undertakings ETC on 31 March 2023। तो देखिए यहां पर भी देखिए such employees are not eligible for ad hoc bonus to be paid by the lending departments. In such cases the liability of to pay ad hoc bonus lies with the borrowing organisations depending upon the ad hoc bonus, PLB, ex gratia incentives, payment schemes if any in force of the borrowing organisations. यानी देखिए अगर आप कहीं फॉरेन सर्विस में जाते हैं, डेपुटेशन पे जाते हैं, तो उस यूनिट की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि वो आपको बोनस दे अगर वहां पर कोई इस टाइप की स्कीम्स अवेलेबल हैं। Employees who reverted during accounting year from deputation on foreign service with the organisations indicated in class C and above, जो सी पॉइंट में दिया गया है उसके आधार पर यहाँ पर बताया गया है। और भी देखिए जो पॉइंट्स हैं वो यहाँ पर मैं आपके सामने दिखा देता हूँ। आप चाहें तो ये ऑफिस मेमोरेंडम मेरे टेलीग्राम चैनल nainschool से ले सकते हैं, वहाँ पर ये सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। तो ये थी आज की इंपॉर्टेंट जानकारी कि दिवाली बोनस का ऐलान हो चुका है और देखिए वो आपके खाते में दिवाली से पहले पहले आ जाएगा।